इस बात में कोई भी संदे नहीं है कि महाभारत यूद में भाग लेने वाले दो महान योध्धाओं कर्ण और अर्जुन में से सबसे निपुन धनुर्धर कर्ण ही थे यह बात स्वयम शिरी क्रिशन ने अर्जुन से कही थी परंतु कर्ण के द्वारा किये गए कर्मों के कारण उन्हें इस यूद में अर्जुन के हातों पराजे और मृत्यू दोनों मिली भले ही महाभारत के यूद में कर्ण अर्जुन के हाथों मारे गए थे परन्तु उसी यूद के दोरान कर्ण ने अर्जुन को दो बार जीवन्दान दिया था अब प्रशन यह उठता है कि कर्ण ने अर्जुन को दो बार जीवन्दान क्यों दिया क्योंकि कर्ण अर्जुन को अपना सबसे बड़ा प्रतिदवंदी और शत्रु मानते थे तो आये जानते हैं इस प्रश्न का उत्तर इस वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर क्यूं कर्ण ने अर्जुन को कुरुक्षेत्र में दो बार जीवन दान दिया था प्रणाम मित्रो ज्यान और वेरंगे चैनल में आपका भूछ स्वागत है यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूले तो आईए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो इतिहास में कुरुक्षेत्र यूद को धर्म यूद के तोर पर जाना जाता है लेकिन इस धर्म यूद में छल करना एक आमसी बात हो गई थी युद में चल करने से कोई पीछे नहीं हटा चाहे कोरव हो या पांडव लेकिन एक ऐसा योद्धा था जो इस धर्म युद में धर्म के अनुसार ही युद लड़ रहा था जिसने कभी चल नहीं किया और वह योद्धा है दानविर कर्ण जिने देवता भी हरा नहीं सकते थे कर्ण ने अर्जुन को कब और कैसे कुरुक्षेत्र में दो बार जीवन दान दिया था वह बताने से पहले मैं आपको यह बताता हूँ कि अर्जुन ने कर्ण को किस प्रकार छल से मारा था कर्ण के साथ हमेशा अन्याय ही हुआ विद्या प्राप्त करने गए तो द्रोणाचारे से मिला तिरसकार भगवान परशुराम ने उन्हें शिक्षा तो दी लेकिन सब भूल जाने का श्राब भी दे दिया अन्जाने में जब उन्होंने एक ब्रामन की गाये को मार डाला तब भी उन्हें एक श्राब मिल गया युद्भूमी में वो सभी श्राब कर्ण पर भारी पड़ गए ब्रामन से मिले श्राब के कारण युद्भूमी में कर्ण के रत का एक पहिया जमीन में धस जाता है और परिशुराम से मिले विध्या भूल जाने के शाप के कारण युद्ध भूमी में सभी दिव्यास्त्रों का ज्ञान भूल जाते हैं और उन्हें कुछ भी समझ नहीं आता ऐसी हालत में करण बहुत दुखी हो जाते हैं और अर्जुन से कहते हैं की हे अर्जुन थोड़ी प्रतिक्षा करो जिससे मैं इस फसे हुए पहिये को निकाल सकूँ जिसके बाद मैं तुमसे अवश्य युद्ध करूँगा तुम यह ना सोचो की मैं तुमसे डर गया हूँ मैं जानता हूँ की तुम एक वीर युद्धा हो लेकिन अभी मैं निशस्त्र हूँ और तुम कायर की तरह मुझ पर वार नहीं कर सकते इतना बोल कर कर्ण अपने रत का पहिया निकालने की कोशिश करने लगते हैं और तभी अर्जुन उन पर बान चला देते हैं और उसी समय कर्ण की मृत्ति हो जाती है और छल से एक महान युद्धा का वद किया जाता है मोका पाते ही अर्जुन ने कर्ण को मार डाला था तो इस तरह चल से अर्जुन ने कर्ण का वद किया था अब आप जानिये की किस तरह से अर्जुन को दो बार कर्ण ने जीवन दान दिया था महभारत का सबसे भ्यानक युद कर्ण और अर्जुन का अंतिम युद था कर्ण ने अपना सरप्रूपी बाण अर्जुन का वद्ध करने के लिए छोड़ा इस बाण के छूटते ही समस्त आकाश जल उठा जिसे देखकर शिरी कृष्ण सोच में पढ़ गए की अब इस बाण से तो अर्जुन नहीं बच पाएंगे और बाण के वार से अर्जुन को बचाने के लिए शिरी कृष्ण ने खेल खेलते हुए अपने रत पर एक पैर रखकर इतना जोर दिया की रत थोड़ा सा मिट्टी में धस गया और कर्ण का वहबाण अर्जुन के मुकट के ओपरी हिस्से को काटता हुआ निकला और अस्चर्य की बात तो यह थी की वहबाण कर्ण के पास वापस जाकर कर्ण से तरक वितरक करने लगा कर्ण के द्वारा छोड़ा गया वहबाण क्रोधित अवस्था में कर्ण के पास गया और बोला अब की बार जब तुम अर्जुन पर निशाना सादो तो ध्यान रहे की निशाना अचूख होना चाहिए अगर मैं लक्ष पर लग गया तो हर हाल में अर्जुन मृत्यु को पा जाएंगे तथा उनकी रक्षा किसी भी हालत में नहीं हो सकती इस बार पूरा प्रत्न करो तुम्हारी परिक्षा अवश्य ही पूर्ण होगी कर्ण ने जब यह सुना उन्हें बड़ा अश्चरे हुआ और उन्होंने उस बान से कहा कि हे नात मेरे तरकस से एक बान सिर्फ एक बार ही निकलता है और मेरे पास और भी कई शक्तिशाली बान है जिन से मैं अर्जुन का वद कर सकता हूँ हे नात तुम यहां से चले जाओ मैं किसी और की ताकत से अर्जुन को नहीं हराना चाहता हूँ एक दिन युद में फिल से एक ऐसा वक्त आता है जिसमें कर्ण अर्जुन को असानी से मार सकते थे लेकिन वो अर्जुन को जीवन दान दे देते हैं कर्ण और अर्जुन में बहुत ही भयंकर युद हो रहा था युद के दोराण एक समय अर्जुन अपने बानों से कर्ण को बेहोश कर देते हैं बेहोश करने के बाद भी कर्ण को मारने के लिए अर्जुन कर्ण पर बान्द चलाते रहते हैं और कुछी समय बाद करण उठकर फिर से यूद करते हैं और अर्जुन को बेहोश कर देते हैं लेकिन करण बेहोश अर्जुन पर एक भी बाण नहीं चलाते और अर्जुन को जीवन दान दे देते हैं अब तो आपको ग्यात हो ही गया होगा कि करण कितने महान योध्धा थे और उन्होंने कुरुक्षेत्र के युद्गे मैदान में किस प्रकार अर्जुन को दो बार जीवन दान दिया था यदि आपको यह कथा अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके हमें प्रोचाहिद जरूर करें आशा करते हैं कि हमारी प्रस्तूती आपको काफी पसंद आई होगी आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक पहुचाने के लिए लाइक शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद